तो चलिए students बढ़ते हैं methods of preparation of carboxylic acids में बारी-बारी carboxylic acids हम बनाएंगे सोच यह वह कुछ से COOH कैसे बन सकता देखो COOH यहीं से कोशिश करो इसको याद रखने की कैसे बन सकता है तो सबसे पहला method आता है जो very well known method है that is oxidation of alcohols means जब आप alcohol का oxidation करवाते हो तो आपके पास carboxylic acids बनते हैं और generally कौन सी alcohol का primary alcohol का जब भी आप क्या करवाएंगे बचे oxidation करवाएंगे तो आपके पास carboxylic acid बनेंगे let's see माल लिजे आपके पास है ethanol CH3CH2OH ethanol तो आपको oxidation करने के लिए क्या चाहिए क्या चाहिए क्या चाहिए क्या चाहिए ठीक है इथेनोईक acid बना देंगे इथेनोल का इथेनोईक acid तो यहाँ बन जाएगा बच्चे इथेनोईक acid तो याद रखेंगे जब भी आप oxidation वाला प्रोसेस करेंगे जितने carbon की alcohol होगी उतने ही carbon का carboxylic acid आपको बनाना है जैसे यदि मैं यहाँ पर प्रोपेनोल लूँ प्रोपेनोल CH3 CH2 CH2 OH तो बताएए oxidation होने के बाद क्या बनेगा आंसर आएगा प्रोपेनोईक acid तो यहाँ बनेगा बच्चे CH3 CH2 COOH यदि प्रोपेनोईक acid क्लियर है यदि मैं यहाँ पर बेंजोईल अलकोहल लेता हूँ देट इस बेंजीन के ऊपर है CH2 OH और इसका oxidation करवाता हूँ क्या आपके पास बनने वाला प्रोड़क्ट होगा वो होगा बच्चे बेंजोईक acid क्या बनेगा आपके पास बेंजोईक acid बनेगा क्लियर है आप बेंजीन के ऊपर यदि यह अलकोहल भी ल तो बताइए है तो primary alcohol तो अगेन इसका oxidation होगा तो क्या बनेगा देखिए यह CH2 तो as it is रहेगा यह CH2 तो as it is इसका COH बन जाएगा इसका क्या बन जाएगा COOH तो देखिए ना carbon number उतने ही है ना देखो बेंजीन के ऊपर एक carbon था यहाँ पर भी एक carbon है बेंजीन के ऊपर दो carbon अब भी बेंजीन के ऊपर कितने carbon है दो carbon means जब भी आप oxidation करवाएंगे primary alcohol का तो आपके पास उतने ही carbon का carboxylic acid बनेगा सर यदि secondary alcohol ले लेते हैं तो यदि आप secondary alcohol लेते हो बचे ठीक है तो आपके पास क्यामनोफोर डालने के बाद oxidation तो होगा लेकिन secondary alcohol का oxidation सिरफ ketones तक होता है वहाँ carboxylic acid नहीं बनता means इसका जो product आएगा वो आएगा CH3COCH3 कहां आके रुक जाएगा oxidation किटोन पे आकर रुक जाएगा किटोन से आगे oxidation possible नहीं है क्यों नहीं है possible क्योंकि इस carbon पे hydrogen ही नहीं बची हुई है क्योंकि हमें पता है कि hydrogen का हटना ही क्या कहलाता है oxidation कहलाता है तो किटोन्स का oxidation इस आगे हमारे पास नहीं होता है तो secondary alcohol से carboxylic acid नहीं बन सकता अच्छी बात है सर बिल्कुल तो सर क्या aldehyde का oxidation हो जाएगा हां जी बिल्कुल यदि आप aldehyde का oxidation करवाते हो के अमनोफोर के साथ या के टूस या टूस 7 के साथ तो भी आपको और क्या बन गया है प्रोपेनल गया है प्रोपेनोइक एसिड अगेन यदि यहां पर मैं बेंजलडी हाइड लेता हूं बच्चे बेंजलडी हाइड और उसका भी मैं क्या करवा देता हूं Oxidation इसका मतलब है Oxidation Oxidizing agent मैंने वहां लिख्यो है बार बार नहीं लिख रहा हूं मैं तो यहां पर भी क्या बन जाएगा बचे बेंजोईक एसिड बन जाएगा तो कहने का मतलब यह है सबसे पहला जो मैथड है वो बनाने का वह है प्राइमरी एलकोहल का यदि आप स्ट्रोंग ओक्षिडाइजिंग एजन्ट के साथ Oxidation करवाते हो दन यू विल गेट Carboxylic Acid and even Aldehyde का भी जब आप Oxidation करवाते हो तब भी आपको क्या मिलेगा Carboxylic Acid मिलने वाला है Ketones और Secondary Alcohol और Tertiary Alcohol का Oxidation होने से Carboxylic Acid नहीं बनता Ketone का Oxidation नहीं हो सकता Secondary Alcohol का Oxidation होने से Carboxylic Acid नहीं बन सकता Ketone तो बन सकता लेकिन Carboxylic Acid नहीं बनता Tertiary Alcohol का भी Oxidation नहीं होता तो ये था हमारे पास पहला मेथड Carboxylic Acid बनाने का and I hope आपको ये अच्छे से clear हुआ है तो चली स्टुडेंस अगले मेथड में प्रोसीद करें तो अगला मेथड है फ्रोम नाइट्राइल्स नाइट्राइल्स मील्स यदि साइनाइड लगा हुआ है Cn ग्रूप तो वो क्या कहलाते हैं नाइट्राइल्स इनसे भी Carboxylic Acid हम बना सकते हैं तो यहां पर भी स्टार लिखकर या इस तरह से बनाकर आप एक बात लिख लीजिए Complete Hydrolysis Complete Hydrolysis Of Cn Gives Carboxylic Acid C-O-H means Carboxylic Acid जब जब आप साइनाइड की Complete Hydrolysis करवाऊगे तो आपके पास क्या मिलने वाला है? Carboxylic Acid मिलने वाला है लेकिन यदि आप Partial Hydrolysis करवाऊगे Partial Hydrolysis तो आपको मिलेगा Amide क्या मिलेगा? Amide Nitrile की यदि Complete Hydrolysis होती है तो Carboxylic Acid मिलेगा बट यदि Partial Hydrolysis होती है तो आपको क्या मिलेगा? Amide मिलेगा Let's have an example देखें, आपके पास है CH3C Triple Bond N आपने इसमें डाल दिया पानी किसके साथ? Acid के साथ या फिर बेस के साथ? ठीक है, इसी को Hydrolysis बोलते हैं Hydro means क्या होता? पानी Hydro means पानी Acid या बेस में पानी मिलाकर डालता है तो Hydrolysis कहलाता है तो देखें, क्या होगा यहाँ पर जब भी आप पानी डालेंगे तो पानी को एक बार इसके उपर लिख दो OH2 ऐसे लिख दू, OH2 पानी देखो, क्या बनेगा? CH3, CO, NH2 यह बनेगा लेकिने कौन सी Hydrolysis करवाई हभी तक हमने पार्सियल Hydrolysis ठीक है? आप फर्दर इसकी Hydrolysis करवाते हो बच्चे, क्या करवाते हो? फर्दर इसकी Hydrolysis तो यह बोंड यहाँ से क्या हो जाएगा? ब्रेक और पानी के अंदर जो OH ग्रूप है और यहाँ पर अटैच हो जाएगा तो आपको मिल जाएगा फाइनली यहाँ पर CH3COOH means Carboxylic Acid क्या मिल जाएगा? Carboxylic Acid पार्सियल Hydrolysis बनाब थोड़ी Hydrolysis करवाओगे तो Amide Complete Hydrolysis करवाओगे तो क्या मिल जाएगा? Carboxylic Acid तो ऐसे लिख दिया करो देखो H2O H पलस यहाँ लिख दिया करो Complete Hydrolysis Complete Hydrolysis लिख दिया करो सिधा Complete अब कुछ नहीं करना आपको जब Complete Hydrolysis करोगे तो कितने कारबन इसमें? एक, दो, तीन तीन कारबन का Acid लिख दो सिधा तो क्या आजाएगा यहाँ पर अंसर? प्रोपेनोईक एसिड CH3, CH2, COOH Direct प्रोपेनोईक एसिड आजाएगा तो यहाँ पर क्या होगा? Complete Hydrolysis खलियर है? हाँ जी सर बिल्कुल खलियर है तो बताइए यदि आपके पास Sinovengen है Sinovengen तो इसका Carboxylic Acid बनाना है तो क्या करोगे? तो आपको लिखोगे H2O H plus Complete Hydrolysis Complete Hydrolysis तो जब Complete Hydrolysis होगी तो यहाँ पर क्या बन जाएगा? बच्चे Benzen Benzen के उपर लग जाएगा COOH That is Benzoic Acid आपको आसानी से यहाँ पर मिल जाएगा और इस तरह से हम क्या बना पाएंगे बच्चे Carboxylic Acid बना पाएंगे तो क्लियर है आपको Second Method कि जो Nitriles है आपके पास Sainide है इनकी जब Complete Hydrolysis करवाएंगे तो हमारे पास Carboxylic Acid मिलेगा और आपको सिरफ Sainide की जगए COH चिपका देना देखो तो हमें दन यू रोट गेट Carboxylic Acid यू रोट प्रोसेस अट अमाईड स्टेज लेट स्टोशीड तो नेक्स्ट मेथड तो चले स्टुडेंस बढ़ते हैं नेक्स्ट मेथड और प्रिपरेशन ओप Carboxylic Acid दाट इस फ्रूम अलकाइल बेंजीन इसका क्या मतलब है यह अलकाइल बेंजीन का मतलब है बच्चे बेंजीन के ऊपर आप कोई Carbon Chain लगा दीजिए जैसे मैंने यहाँ पर CH3 लगा दिया तो मिथाईल लगा दिया ना तो यह मिथाईल बेंजीन है आप क्या करिए आप इसमें KMNO4 डालिए उक्सिडाइजिंग एजेंट बेसिक मिडियम में किसमें बेसिक मिडियम में ठीक और फिर कर दीजे इसकी हाइड्रोलिसिस देखो हाइड्रोलिसिस तो पता क्या गरना है आपको इस उपर वाले ग्रूप को उड़ा दो यहां से उड़ा दो इस ग्रूप को बस उड़ा दिया तो क्या बच गया हमारे पास बेंजीन और उसकी जगह बस COH लगा दो सिद्धा क्या लगा दोगे सिद्धा COH और कुछ नहीं करना आपको बस सर यह तो बड़े काम की चीज है चलो फिर और अलकाइल ग्रूप लेते हैं बेंजीन के उपर मैं लगा देता हूँ यहां पर CH2 CH3 CH2 CH3 अगेन KMNO4 है बेसिक मीडियम है और फिर क्या करवाएंगे आप हाइडरोलिसिस अब क्या करें सर अब भी उड़ा दे भई दोनों को उड़ा दो इन दोनों को और उपर क्या बना दीजिए आप बेंजीन पे लगा दीजिए बच्चे COOH बस बेंजोई कैसिड आंसर आएगा कहने का मतलब यह है यहां कार्बन नंबर सिरफ घटेंगे यहां एक कार्बन दा एक ही है यहां दो है फिर भी बलब आंसर बेंजोई कैसिड ही आएगा और कोई नहीं आने वाला आंसर अच्छा सर तीन कार्बन की चेन लेना ये लो गई विश्वास नहीं हो रहा आप लोगं को मुझे बिल्कुल भी CH2 CH2 CH3 अगेन KMNO4 बेसिक मीडियम हाइडरोलिसिस इसको उपर वाले गरूप को उड़ा दो और उसकी जगह पे क्या लगा दोगे आप COOH लगा दोगे पस अंसर आगे सर यह तो काम की चीज है ऐसा तो बहुत ही असान हो जाएगा इससे तो उमारे लिए चीजें हांजी बिलकुल असान हो जाएगे आगे बढ़िए देखिए यदि आपके पास आपने ले लिया बेंजीन और CH CH3 फिर यहाँ पर भी CH3 सर ऐसा ले ले तो तो भी उड़ा दो भई सेम रिएजेंट है तो भी इसको उड़ा दो कब तक उड़ाना इसको सुनिए जब तक रिंग के साथ जो ये कारबन जुडा हुआ है इस पे हाइडरोजन लगी रहेगी क्या लगी रहेगी इस पे हाइडरोजन तब तक उड़ा दो आफ इसको अब भी is उपर वाले गृप को उड़ा दो तो क्या बन गया आपके पास benzoic acid क्या गया बच्चे benzoic acid clear है एक और लिख रहा हूं मैं यहाँ यहाँ पर this is benzene as it is मैंने यहाँ पर carbon लिखके CH3 यहाँ पर CH3 यहाँ पर CH3 again same reagent same reagent अब कोई reaction नहीं होगी क्यों कि जो carbon ring के साथ लगा है उस पे कोई hydrogen ही नहीं लगी हुई और जब hydrogen हटेगी नहीं तो oxidation कैसे होगा क्योंकि oxidation का मतलब ही होता hydrogen का हट जाना तो अब oxidation नहीं होगा कब oxidation होगा जब इस carbon पर क्या लगी होगी hydrogen जो रिंग के साथ जुड़ा हुआ है कलियर है तो यह अलकाइल बेंजीन से हम बना सकते हैं फिर लिखा वह बच्छे अलकीन से भी बना सकते हैं तो कोई भी अलकीन लेलो महां लीजे मैंने लेली CH3 CH double bond CH single bond CH3 यह क्या लेली है बच्छे मैंने क्लाशियम डाइक्रोमेट तो करना गासर अब करें क्या देखो इस एलकीन को यहां से तोड़ोगे देखो यहां से तोड़ दो यहां कितने carbon बच गए दो तो दो carbon का कौन सा carbonic acid होता इथे noic तो इथे noic acid लिख दो भी यहां पर देखिए CH3 COOH इधर कितने carbon है इधर भी तो दो है न तो यहां पर भी क्या हो जाएगा और क्या बन जाएगा एक और इथे noic acid मतलब इथे noic acid के दो molecule मिल जाएगे आपको सर्यदी मैं ऐसा कर दूँ तो CH3 CH2 CH double bond CH single bond CH3 same reagent मतलब Kmno4 भी हो सकता है यहां पर क्या भी हो सकता है बच्छे यहां पर Kmno4 hot with basic medium यह भी हो सकता है तो सर अब क्या करूं अब भी उड़ा दो इसको इसको तोड़ दो यहां से अलकीन को तोड़ दो बस यहां कितने कार्बन है बच्छे तीन तो तीन कार्बन का कर्बोक्सलिक अशिड बनाईए तो क्या बनेगा तीन कार्बन का CH3 CH2 COH that is propanoic acid इधर कितने कार्बन है दो दो उनका भी क्या बना दोगे कार्बोक्सलिक अशिड तो चले यहां पर यह मेथड हमारे पास complete होता है तो प्रोसीद करते हैं नेक्स्ट मेथड की तरफ देखते हैं वो क्या है तो चलिए स्टूडेंस यती बात करें हम नेक्स्ट मेथड की तो वह आ गया है फ्रों ग्रिग् किसे ग्रिग्नाड रिएजद से और ग्रिग्नाड रिएजेंट होता है और म्ग जहां पर की वैल्यों कोई भी कर्बन की चेन हो सकती हमालीजीए थी थरी मजी एक्स की जगह लेली में ब्यार तो यह भी रिग्नाड रिएजेंट है यहां पर दो carbon लगा दूमें CH3 CH2 यह ब हो सकता है यहां पर कार्बन चेन को आप बढ़ाते चलिए क्लियर है हांजी सर बिल्कुल क्लियर है तो सर ग्रिगनार्ड रिजेंट से कैसे कर्वोक्स लेक ऐसे बनाएंगे तो खुद सोचो एक बार दिमाग लगाना थोड़ा सा यहां पर सी एच तरी तो पहले से हैं आपको ग्रिगनार्ड रिजेंट जब सी ओटू से रियक्शन करता है और आप हीट कर देते हो ड्राइधर के साथ तो आपको कर्बुक्सलिक एसिड मिल जाएगा लेट असी देखते हैं देखे भई यह मेरे पास है ग्रिगनार्ड रिजेंट सी एच थरी एम जी बी आर क्या है यह जो कार्बन होता उस पे डेल्टा नेगेटिव चार्ज होता है क्योंकि कार्बन मेगनेशियम से ज्यादा इलेक्ट्रों नेगेटिव होता है और यहां सी ओटू में जो कार्बन होता है उस पे डेल्टा पोजिटिव चार्ज होता है तो बताई इस पे डेल्टा नेगेटि की तरप तो देखे क्या होंगा बची ध्यान से समझते रहाना ड्राइफर में होती हैं ड्राइफर में तो देखे क्या होगा यहां पर कि सी ह 나올 कि सी डिणधा डिबल्म का लाओएसि देखो सी डबलमार दोलेंड ऑजटी इंचतेप इस सी ओ नेगिटीव यहां हो गया है अब CH-3 को नेगटिव के साथ को नेगटिव के साथ कोण अटैच हो जाएगा क्योंकि इस पर पोज़िटिव चार जाएगा ना तो यहां हो गया बच्छे में MzBr कोई दिक्कत नहीं सर क्या कर दो आप Hydrolysis डाल दीजी acid अब शक्के साथ Hydrolysis तो यहां इसको मिल जाएगी हाँ देखें इसको मिल जाएगी यह और इसको मिल जाएगा ओए पानी ही है पानी क्या होता है पानी जाएगा है तो यह क्या बन गया कर्बोक्स लिए कैसे तो देखिए CH3COOH यह अंसर आ गया क्या गया है यह अंसर सर डिरेक्ट सिखा दो एक बार कैसे होगा हमें यह एरो लगाकर मेकैनिजम वाला जुगार समझ में नहीं आता तो बोलो यहां ले लिया मैंने ग्रिगनाड एजेंट CH3CH2MZBR ठीक सीधा प्रोडक्ट बता दूंए एक बार यहां यहां आजातों मैं सीधा प्रोडक्त बताने लिए देखो यह अलकाइल चेन लिख दो देखो यह वाली अलकाइल चेन लिख दी सर छी थीच टूलिक दिया जटीज लिख दो गे गरिगनाड इसेंट के साथ जो यह है वह तो बस येलो जोड़ दिया अंसर अंसर भी टा खलास सर यह तो कमाल होगा सर मेकैंटिजम से बता दो एक बर थोड़ा सा तो यहां डेल्टा नेगटिव चारज है बच्चे यहां पर है CO2 यह delta negative यहां से आकर यहां attack करेगा यह उपर जाएगा dry ether रहेगा तो देखिए C double bond O as it is C double bond O as it is इस O पर आजाएगा negative इस C के साथ कौन जुड़ा है CH2 CH3 जुड़ा है तो कौन जुड़ा है बचे CH2 CH3 जुड़ा है और O negative के साथ कौन जुड़ाएगा MGBR तो क्या जुड़ाएगा बच्चे MGBR अब क्या करवा दो कि बच्चे Hydrolysis मतलब H इसको मिल जाएगा और O H इसको मिल जाएगा तो क्या मिल जाएगा कर्वोक्स लेगा सेट क्लियर है सर बिल्कुल क्लियर है सर एक और सर बस लास्ट करवा दीजिए हमें अचलिए भी लास्ट कर लेते हैं CH3 CH2 CH2 MGBR CO2 फर्स्ट टैप में आप करवाएंगे क्या ड्राई थरके प्रजेंस में हीट करेंगे सेकिंड स्टैप में आप करवाएंगे हाइडरोलिसीज तो बताइए इसका डिरेक्ट प्रोडक्ट क्या जाएगा तो देखे क्या करना है आपको ग्रिगनार रिजेंट का आर ग्रूप एजिटीज लिखना है CH3 CH2 CH2 एजिटीज लिखेंगे और लास्ट में बस इसके साथ क्या जोड़ देंगे COOH और इस तरह से ग्रिगनार रिजेंट और CO2 की हेल्प से आप आसानी से क्या बना पाएंगे कार्बोक्सिलिक एसिड बना पाएंगे अच्छी बात है तो चलिए स्टूडेंस नेक्स्ट मेथड की तरफ प्रोसीड करें दैट इस फ्रॉम एसिड क्लॉराइड एंड एन हैड्राइड लट एसीड क्लॉराइड होते हैं बच्छे यहां पर आपके पास कार्बन की चेन है और उनके साथ लगा हूए है COCL क्या लगा हूए COCL एक और ले लऊँ तो आपके पास है CH3 CH2 COCL यह एसीड क्लॉराइड है और ले ले तो क्या बनेगा CH3 CH CH3 then CH2COCL सोचे इनका carboxylic acid कैसे बन सकता है acid chlorides का किनका बच्चे acid chlorides का let us find it out देखे भई क्या बन सकता है सर कुचनियन के तो hydrolysis करवा दो HOH मतलब पानी के साथ reaction करवा दीजिए सर इसके तो hydrolysis करवा दो HOH पानी के साथ reaction करवा दीजिए सर इसके तो hydrolysis करवा दीजिए पानी के साथ क्या करवा दीजिए reaction अपने आप समझ में आ जाएगा आपको क्या fund आ है याँ पर बोले यहां से क्या निकल जाएगा HCL गया HCL तो क्या बचा CH3COOH तो क्या बच गया है CH3COOH कोई दिक्कत नहीं सर बताई यहां से क्या निकल जाएगा HCL CH3CH2COOH तो बन जाएगा CH3CH2COOH क्लियर है कुछ भी नहीं करना इसे में तो भी क्या समझाएँ आपको यहां से भी क्या निकल जाएगा बचे HCL तो मैं इस HCL को मिटा दे रहा हूं यहां से तो यहां से यह बन जाएगा कहने का मतलब यह है तो यह तो था आप हमारे पास किसे acid chloride से आप प्रोसीड करें यह मरकर की इंक भी ना नीचे नहीं आ रहा याद इसलिए बार बार इसको ऐसे करना पढ़ रहा है ठीक एन्हाइड्राइड्स एन्हाइड्राइड्स होते हैं मारे पास कुछ इस तरह से CH3, CH2, CO, then O, then CO, CH2, CH3 यह एन्हाइड्राइड होता है मतलब CO, O, CO यदि यह functional group है और इधर भी carbon, इधर भी carbon तो यह एन्हाइड्राइड्स कहलाते हैं कौन सा functional group है C double bond O, then O, then C double bond O सर यहाँ से karboxlic acid कैसे बन सकता है देखो बिल्कुल प्याजस समझ में आएगा बड़त से बिल्कुल आराम से भाई यह आपको बिल्कुल आराम से बिल्कुल प्याजस σमझ में आ रहा है तो कमेंट में जाकर हमें जुरूर बताएं कि हाँ सर हमें अच्छी से clear हो रहा है तो देखे यहाँ पर आप पानी डाल दो ह, OH पानी डाल दो और इसको यहाँ से तोड़ दो यहाँ से देखो इस साइड में देखो क्या बच गया CH3, CH2, CO, OH बच गया कर्बोक्सली कैसी डिसर बिल्कुल बच गया अगें CH3, CH2, CO, OH means हम बोल सकते हैं acid chloride और anhydrides कि यदि आप hydrolysis करवाते हो तो भी आपको क्या मिलेगा कार्बोक्सिलिक acid मिलने वाला है ठीक है चलिए सर एक और example देखे बता दो हमें हाँ जी बिल्कुल CH3, CO, O, CO, CH2, CH3 तो मैं तोड़ तो यहां से इसको मिल जाएगी H और इसको मिल जाएगी OH मतलब पानी ठीक है तो बचाइए यह कार्बोक्सिलिक acid बन जाएगा यहां से CH3, CO, OH यह भी CH3, CH2, CO, OH तो दो कार्बोक्सिलिक acid मिलेंगे लेकिन अब की बार अलग-अलग कार्बोक्सलीक एसिड मिलेंगे यह तो दो कार्बन का तो इथेनोइक और यह तीन कार्बन का है तो प्रोपेनोइक एसिड मिलेगा क्लियर है भाई हम पीछे पढ़ चुके हैं एक और मैथड यहीं पर मैं डिसकस करवा देता हूं आपको यह बन जाएगा आपके पास कार्बोक्सलीक एसिड ठीक है यह आप कर लेंगे तो यहां पर हमारे पास मैथड जो था फ्रों एसिड कलॉराइड एंड एन हैड्राइड यह क्या होता है कंप्लीट होता है बस अब हमारे पास दो मैथड रह गए हैं तो चलिए जल्दी जल् है शी आइच तरी शीएच टूओ उचेज टूव और शीजट तूच तूसी यह बुली एस्टर रहन यह नहीं है सर बिल्कुल है बिकित जहां पर एस्टर बना था आपको यदी ध्यान हो एस्टर बनाने का मेथड हमने पढ़ा था कभी ऐस्टरी फिकेशन में तो जब एस प्रसमें कार्बोक्सिलीक एसिड दो चीजों से एस्टर बनता है एलकोहल से और कार्बोक्सिलीक एसेड से तो उस रेक्शन को बोलते हैं esterification reaction, ester के बनना esterification लेकिन ester का तूटना क्या कहलाता है deasterification reaction तो यहाँपर अब ester break हो जाएगा, टूट जाएगा ठीक है? तो सर तूटेगा कैसे जब आप ester की क्या करवाएंगे बचे, hydrolysis करवाएंगे क्या करवाएंगे hydrolysis वो acidic redo में भी हो सकती है और वह basic मेडियम में भी हो सकती Blood बोले अस्टर को break करो एक बार हैस्टर को हमेशा जब भी आप break करते हैं तो आप steht को यहां से break करोगे यहां से उट से यहां से अ थोत बोल्च पानी में हई भी होती है वह भी होती है तो समय इसको और एच मिलेगी इसको तो बूलेए यहां पर क्या मिल रहा आपको देखिए इस left-side में देखो CH3 CH2 COOH मिल रहा है नहीं मिल रहा है तो लिखिदू मैं इसको CH3 CH2 COOH बोलेए क्या मिल गया carboxylic acid clear है लेगिन एक क्या मिल एपको C3 CH2 OH एलकोहल मिलेगी एक आपको क्या मिलेगी बच्चे एलकोहल मिलने वाली है ठीक है हां जी सर बिलकुल ठीक है कोई दूसरा एस्टर ले लिए जी आप यहाँ पर मैं लिख दूँ यहाँ पर आपके पास की बेंजीन है यहाँ पर लिख दूँ मैं CH2 CW ऐसे भी नहीं लिख माइनस की प्रेजन्स में मलब एस्टिया बेस के साथ तो कौन सा कर्बोक्षलिक एसिड बनेगा तो बोलिए यह कहां से ब्रेक होगा बच्चे यहां से इसको मिलेगा OH और इसको मिलेगा बच्चे H तो बताए क्या बनेगा बैंजीन COOH मतलब बैंजोईक एसिड क्या मिल ज बैंजी सर अब हम कर सकते हैं यहां पर ठीक है चलिए अच्छी बात है अब मैं आपको यहां पर हमारे पास जो में 30 प्रिप्रेशन और कार्बोक्षलिक एसिड वो कंप्लीट होते हैं क्या होते हैं कंप्लीट ठीक है बट थोड़े चोटे-चोटे में भी हैं आप उनको आ यह कोईड़ोफोंम टैस्ट है बचये कौन सा टैस्ट है आईड़ोफोंम टैस्ट है ठेक जो टॉलनस टैस्ट आपको याद हो तो L do hawai बाला टॉलनस टैस्ट ठीक जो हमारे पास फैलींग कुलर्ओंम टैस्ट था चैस्ट कि पीछे से COO negative COO negative COO negative याद करिए आंपर टोलंट में क्या था LD high होते थे हमारे पास LD high तोलंस रेजंट के साथ रिएक्शन करके अपने आपका उक्सिडेशन करवा ले तो बताईए होगा तो क्या reaction करके क्या बना लेते थे कार्बोक्सलीक एसिड सी ओ नेगेटिव बना लेते थे हैलो फॉम टेस्ट में क्या होता था ध्यान रखिए जिसके अंदर यह गुरूप प्रजेंट होता था यह थे तरी तरी ठीक है इसकी हम एक्षन करवाते थे आयोडीन नेओच के साथ तो मैं आपको बताया था अच्छे से प्रोडक्ट बनाना प्रोडक्ट बनाना किस तरह से बनाएंगे तो बताओ यहां पर इसको तोड़ देंगे यहां से इसकी तो आइड़ोफों बन जाती थ की च्ड़ी और इसका कर्भॉक्स लिक असिड दो कार्भॉक्स लिक असड़्ीड चत्री तே श्रीर नेगटीव क्यों लगा रहे हो औ। क्यों प्रेंगे तो यहां पर क्या बन जाएंगा से तो यह में टेस्ट किया एल्डी है और डिनमें Leistिंग्यूस कोई ब्सक्त किया था मिंधायल कीतो ग्रूब के लिए वहाँ पर भी एज अप प्रोड़क्ट हमारे पास क्या बना था कार्बोक्सिलिक एसिड बना था तो चलिए कार्बोक्सिलिक एसिड में अब हमारे पास लास्ट रियक्शन हम करते हैं और उस रियक्शन को जाना जाता है कोल बेज रियक्शन के नाम से तो चले भी देखते हैं call-based reaction वैसे हम separately call-based reaction की video बना चुके हैं with mechanism यहाँ पर मैं आपको call-based reaction का mechanism नहीं करवाने वाला हूँ यदि आपको call-based reaction का mechanism समेत वो reaction देखनी है तो यहाँ पर जो i button इस टाइंप डिस्प्ले हो रहा है आपकी screen पर वहाँ जा सकते हैं और call-based reaction को बिल्कुल deep में और detail में पढ़ सकते हैं यहाँ direct करेंगे हम call-based reaction में generally होता क्या है आपके पास phenol होती है phenol phenol से आप salicylic acid बनाते हो वही क्या बनाते हो salicylic acid मतलब यह रही phenol OH और इसके ortho position पे लगा हुए COH generally phenol को salicylic acid इसका नाम क्या है भई salicylic acid में convert करने की reaction ही call-based reaction गहलाती है याद भी रख सकते हैं आपको देखो कैसे call-based कैसे carboxylic acid इसका मलब इसमें carboxylic acid बनेगा और call, call मतलब phenol देखो call-phenol, call-phenol means phenol से carboxylic acid बनेगा हमारे पास तो reaction क्या है वो मैं आपको समझा देता हूँ देखे आपके पास है यह phenol this is phenol लेंगे पहले आप इसकी reaction नेवेच के साथ करवा दीजी या active metal के साथ या तो active metal के साथ या फिर नेवेच के साथ क्यूं करवा नहीं है क्योंकि यहां पर sodium phenoxide बन जाएगा आपके पास active metal hydrogen को हटा देगी और यहां पर बन जाएगा बच्चे sodium phenoxide यह बन जाएगा clear है अब बताओ इससे यदि यह बनाना है तो किस चीज़ का difference है बोले CO2 का difference है ना COO इसमें तो हैलेगन इसमें नहीं है तो बुला लिजे वही CO2 को किसको बुला लेंगे बच्चे आप CO2 को clear है CO2 को ठीक है किसको बुला लेंगे आप यहां पर CO2 को heat करेंगे 4-7 ATM pressure होगा लगबग यहां पर 300 Kelvin के आसपास temperature होगा तो सर स्योटू से क्या हो जागा देखें बिल्कुल प्यार से समझेंगे CO2 होने से क्या हो जाएगा देखें यह जो phenoxide iron है यहां पर मैं थोड़ा सा करके दिखा रहा हूं भाई आपको यहां पर ओ नेगिटिव है यहां पर यहां फिक्स हो जाएगा तो और तो पोजिशन पर बच्चे नेगिटिव चार्ज आजएगा नेगिटिव चार्ज और यह नेगिटिव चार्ज जो यहां पर कहने का मतलब और तो पोजिशन पर अटाइच हो जाएगे अब कहां टाइच हो जाएगी और तो देखिए क्या बन जाएगा यह बैंजीन एजटिज यहां पर देखिए क्लोज करके लिखिः मतलब टाइच है लगा देँगे यहां बंटो और यहां पर क्या दालो यहां पर तो यह बन गया ठीक यदि मैं इसको थोड़ा सा क्लोज करके लिखूं बंद करके लिखूं इस्ट्रक्चर को तो तो क्या ऐसे बने लिखी जाएगे और इसमें और इसमें क्या डिफ्रेंस ओच ओच आ गया एन्ने कलोरिन के साथ रफू चकर भाग गई लॉरिन सोडियम के साथ ठीक और एच यहां पर लग जाएगा तो फैनली आपको क्या मिल जाएगा यहां पर देखे रिंग एज इस बन जाएगे और यहां बन जाएगा स्योग तो यह बन जाएगा सद्री तो यहां पर हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड्स को बनाने के जो मेथड हैं वो क्या होते हैं हमारे पास complete होते हैं